नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में पीएम मोदी ने तीन vande bharat ट्रेन की शुरुआत की। Bihar में संवेदनशील बालू घाटों को चिन्हित करने का आदेश। CAA लागू होने के बाद Bihar में alert जारी। Saran में युवाओं के लिए रोजगार मेले का आयोजन। महेंद्र सिंह धोनी का लुक सोशल मीडिया पर वायरल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में PM Narendra Modi ने तीन vande bharat ट्रेन की शुरुआत की। Bihar में PM Narendra Modi ने तीन vande bharat ट्रेन की शुरुआत की है। PM Narendra Modi ने अहमदाबाद से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए vande bharat सहित अन्य ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई है। रांची वाराणसी vande bharat Bihar से यूपी होकर चलेगी। पटना जंक्शन से लखनऊ वाया अयोध्या भी vande bharat ट्रेन चलने वाली है और उसके साथ ही पटना से न्यू जलपाईगुड़ी vande bharat ट्रेन की शुरुआत की गई है। वहीं अब Bihar को पांच vande bharat ट्रेन के परिचालन की सौगात मिल चुकी है। आपको बता दें कि इस मौके पर PM Narendra Modi ने कहा है कि रेलवे का विकास केंद्र सरकार की सर्वोच्च प्राथमिकताओं में एक है। इस कार्यक्रम में Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शामिल हुए। Bihar में बारह साल पुरानी योजनाओं पर होगा काम। Bihar में अब बारह साल पुरानी योजनाओं पर काम किया जाएगा। शहरी निकायों में सम्राट अशोक भवन को बांटा जाएगा। दरअसल नगर विकास विभाग ने सम्राट अशोक भवन के लिए राशि का आवंटन किया है और उसके बाद सोलह नगर निकाय में सम्राट अशोक भवन के तैयार हो जाने की उम्मीद की जा रही है। शहरी विकास मंत्री सह उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी ने इसके लिए मंजूरी दी है। Bihar के कई शहरों को सम्राट अशोक भवन निर्माण के लिए पहली किस्त के रूप में सड़सठ से सत्तर लाख रुपए की राशि को आवंटित किया गया। इसमें बख्तियारपुर, बेनीपुर, बारुन, कुशैला, हिलसा, बिहारीगंज, जंदाहा, दानापुर, जमालपुर, सिंहेश्वर, बड़ौली, बहादुरगंज, अरेराज, नरकटियागंज, ठाकुरगंज और तारापुर शामिल है। राज्यपाल ने kk Pathak से मांगा जवाब। Bihar में राजभवन और शिक्षा विभाग आमने सामने आ चुके हैं। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के फैसले पर कार्रवाई की ब्यौरा देने के लिए राज्यपाल ने जवाब मांगा है। दरअसल शिक्षा विभाग ने बीते 28 फरवरी को कुलपति, कुल सचिव और परीक्षा नियंत्रकों के वेतन पर रोक लगाई थी और इसके अलावा विश्वविद्यालयों के बैंक खातों के संचालन पर भी रोक लगाई गई थी। इस पर राज्यपाल के प्रधान सचिव एल चोंग्यू ने kk Pathak को जवाब तलब किया है और इसके साथ ही उन्होंने पूछा है कि उप मुख्यमंत्री शिक्षा मंत्री की मौजूदगी में लिए गए फैसले के अनुसार अट्ठाईस फरवरी के आदेश को वापस लेने की जानकारी अब तक राजभवन को क्यों नहीं दी गई।
CAA लागू होने के बाद Bihar में alert जारी। CAA के लागू हो जाने के बाद Bihar में alert जारी किया गया है। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने इसे लेकर अधिसूचना जारी की है। राज्य पुलिस मुख्यालय की ओर से सभी जिलों के एसपी को सतर्कता बरतने का आदेश है। खासकर सीमांचल के जिलों में विशेष तैयारी रखने का आदेश दिया गया है। राज्य के 38 जिलों में स्थानीय स्तर पर पुलिस बलों को सूचित किया गया है। विधि व्यवस्था को बनाए रखने के लिए विशेष निगरानी रखने का आदेश है। आपको बता दें कि साल 2019 में केंद्र सरकार ने नागरिकता संशोधन कानून में संशोधन किया था और इसमें अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश के 31 दिसंबर 2014 से पहले आने वाले छह अल्पसंख्यक हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध और पारसी समुदाय के लोगों को भारत की नागरिकता देने का प्रावधान किया गया है। Bihar में संवेदनशील बालू घाटों को चिन्हित करने का आदेश। Bihar में नीलाम हो चुके दो सौ छिहत्तर बालू घाटों को सीमांकन नए सिरे से हो रहा है। घाटों में लंबाई और चौड़ाई वाले पूरे क्षेत्र को चिन्हित करने का काम किया जाएगा। वहीं अगर कोई निर्धारित किए गए बालू घाटों से बाहर खनन करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। खनन और भूतत्व विभाग ने इसे लेकर सभी जिलों को आदेश दिया है। राज्य में संवेदनशील बालू घाटों को चिन्हित करने का आदेश है। सभी जिलों के डीएम को बालू खनन की निरंतर निगरानी रखने का आदेश है। ऐसे स्थानों पर मजिस्ट्रेट की भी तैनाती की जाएगी। राज्य ने अवैध कारोबार पर नकेल कसने की तैयारी शुरू कर दी है। झलक दिखला जा 11 की ट्रॉफी जीतने के बाद पटना पहुंची Manisha rani. झलक दिखला जा 11 की ट्रॉफी जीतने के बाद Manisha rani पटना पहुंची। इस दौरान एयरपोर्ट पर उनका स्वागत करने के लिए लोगों की भारी भीड़ देखने को मिली। Manisha rani ने कहा है कि Bihar की लड़कियों को मेहनत करते रहना चाहिए और अपने टैलेंट को छिपाना नहीं चाहिए, उसके आगे बढ़ाना चाहिए। झलक दिखला जा इंडिया का बहुत बड़ा डांस रियलिटी शो है और सभी के आशीर्वाद से उन्होंने इस रियलिटी शो को जीता है। मनीषा ने कहा कि वो चाहती है कि वो Bihar का नाम ऐसे राज पैच मनीषा ने कहा कि वो चाहती है कि वो Bihar का नाम ऐसे ही आगे बढ़ाए और राज्य की अन्य लड़कियां भी आगे बढ़े और राज्य का नाम रोशन करे। Saran में युवाओं के लिए रोजगार मेले का आयोजन। Bihar के Saran में 13 March को रोजगार मेला लगेगा। इसमें युवाओं को रोजगार मिलेगा, साथ ही मार्गदर्शन भी दिया जाएगा। ये मेला सुबह के 11 बजे से शाम के 4 बजे तक लगाया जाएगा। छपरा में अवर प्रादेशिक नियोजनालय के कार्यालय परिसर में रोजगार मेला लगेगा। इसमें कई पदों पर युवाओं को नौकरी मिलेगी। ऑपरेटर के पद पर नौकरी के लिए न्यूनतम योग्यता 10वीं, 12वीं और आईसीआई पास होना चाहिए। इसकी उम्र सीमा 18 साल से 35 साल तय है। वहीं सैलरी 20,000 से 21,000 के बीच दी जाएगी। रोजगार शिविर में अपना बायोडेटा, शैक्षणिक योग्यता का पत्र, फोटो और आधार कार्ड को साथ में लेकर जाना होगा। रोजगार के शिविर में भाग लेने के लिए भारत सरकार के निबंधन पोर्टल www.ncs.gov.in में निबंधन जरूरी है।
Bihar के राज्यपाल का दो दिवसीय दरभंगा दौरा। Bihar के राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर का से दो दिवसीय दरभंगा दौरा शुरू हो गया है। इस दौरान वो स्थानीय चंद्रधारी मिथिला महाविद्यालय में नई शिक्षा नीति को लेकर आयोजित एक संगोष्ठी में हिस्सा लेंगे। इसके साथ ही वो अन्य कार्यक्रम में भी शामिल होंगे। राज्यपाल ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय और कामेश्वर सिंह दरभंगा विश्वविद्यालय में सीनेट की बैठक की अध्यक्षता करेंगे। इस दौरान बजट को भी पेश किया जाएगा। दोनों विश्वविद्यालय की ओर से इसके लिए तैयारी पूरी कर ली गई है। मालूम हो कि सीनेट की बैठक में कई अहम फैसले लिए जाएंगे। Bihar पहुंची 40 से अधिक दुर्लभ पक्षियों की प्रजातियां। Bihar के जलाशय फिलहाल देशी और विदेशी पक्षियों की चहचहाहट से गुलजार हो चुके हैं। पटना के सचिवालय परिसर में 10 एकड़ से अधिक फैले राजधानी जलाशय में 3000 से अधिक पक्षियां हैं। प्रवासी पक्षियों को Bihar खूब पसंद आ रहा है। यहाँ आस्प्रे समेत 40 से अधिक दुर्लभ प्रजातियों की 4000 पक्षियां पहुंची है। इस साल पिछले साल की तुलना में अधिक प्रवासी पक्षी यहाँ पहुंचे हैं। वहीं दिसंबर से ही यहाँ साउथ अफ्रीका, भारत, बांग्लादेश, ऑस्ट्रेलिया में पाई जाने वाली गेरगेनी, यूरोसाइबेरिया की फेरोजिनस डक या फिर व्हाइट आइड पोकार्ड समेत देशी और विदेशी पक्षी पहुंचने लगी थी। तमिलनाडु के सीएम एम के स्टालिन के बेटे उदयनिधि स्टालिन को सनातन धर्म पर विवादित टिप्पणी करने के मामले में Bihar की अदालत से समन जारी हुआ है। Bihar की आरा कोर्ट ने तमिलनाडु के खेल विकास मंत्री उदयनिधि स्टालिन के खिलाफ संज्ञान लिया, साथ ही समन जारी किया है। दरअसल आरा के अधिवक्ता धरणीधर पांडे ने इस मामले में मुख्य दंडाधिकारी के न्यायालय में शिकायत दर्ज कराई थी। उन्होंने कहा था कि तमिलनाडु के मंत्री के बयान से उनकी भावना को ठेस पहुंची है, इससे एक खास समुदाय आहत हुआ है। इसके बाद कोर्ट ने माना है कि स्टालिन के बयान से एक धार्मिक समुदाय आहत हुआ। कोर्ट ने गवाहों की गवाही के बाद स्टालिन को समन जारी किया है। आपको बता दें कि इस मामले में एक अप्रैल को अगली सुनवाई होगी। लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस ने वॉर रूम कमेटी का किया गठन। लोकसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस तैयारियों में जुटी हुई है। वॉर रूम कमेटी का पुनर्गठन किया गया है। कांग्रेस की ओर से डॉक्टर अंबुज किशोर झा को वॉर रूम का चेयरमैन बनाया गया। वहीं कुमार आशीष और राज छविराज को को चेयरमैन नियुक्त किया गया। इसे लेकर Bihar कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह की ओर से आदेश जारी हुआ है। इसमें कहा गया है कि उन्हें आशा नहीं बल्कि पूरा विश्वास है कि आप सभी अपने दायित्वों का कुशलपूर्वक निर्वहन करेंगे। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने सभी नौ नियुक्त सदस्यों को बधाई और शुभकामनाएं दी है। लालू परिवार के करीबी Amit Katyal के ठिकानों पर ईडी की रेड। लालू परिवार के करीबी Amit Katyal के ठिकानों पर ईडी की रेड हुई है। उनके दिल्ली, गुरुग्राम और सोनीपत के कई ठिकानों पर छापेमारी हुई। मालूम हो कि Amit Katyal के खिलाफ पहले ही जांच एजेंसी ने एक्शन लिया था। पिछले साल नवंबर के महीने में इनकी गिरफ्तारी हुई थी। Amit Katyal Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के करीबी बताए जाते हैं। बताया जाता है कि Amit Katyal A K Info system private limited के प्रमोटर भी रहे हैं। वहीं आरोप है कि Amit Katyal के कंपनी के नाम जमीन के बदले नौकरी मामले में मनी लॉन्ड्रिंग को लेकर सामने आया था।
चिराग पासवान और पशुपति पारस की पार्टी को भाजपा ने दिया ये प्रस्ताव। Bihar में सीट बंटवारे को लेकर पेंच फंसा है। चिराग पासवान और पशुपति पारस की पार्टी को भाजपा ने एक होने का प्रस्ताव दिया है। हालांकि पशुपति पारस ने इससे साफ तौर पर इनकार कर दिया है। पशुपति कुमार पारस ने भाजपा के प्रभारी विनोद तावड़े से मुलाकात की थी। इस दौरान उन्होंने कहा था कि उनकी पार्टी हाजीपुर की सीट से लोकसभा का चुनाव लड़ेगी। इसके बाद विनोद तावड़े ने उन्हें चिराग पासवान के साथ मिलकर चुनाव लड़ने की सलाह दी। इस पर पशुपति पारस ने इनकार कर दिया है। मालूम हो कि चाचा और भतीजा दोनों ही हाजीपुर की लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का दावा कर रहे हैं। Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव गौशाला पहुंचे। यहाँ उन्होंने गौ माता की सेवा की। गाय की सेवा करते हुए अपना एक वीडियो तेजस्वी यादव ने सोशल मीडिया पर शेयर किया है और इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि उन्हें जब भी समय मिलता है वो गौ माता की सेवा जरूर करते हैं। लालू प्रसाद यादव और राबड़ी देवी का जिक्र करते हुए तेजस्वी यादव ने कहा है कि उनके माता पिता के कारण बचपन से ही गौ माता के प्रति उनका स्नेह और श्रद्धा रहा है। पूर्व डिप्टी सीएम ने कहा कि जब भी उन्हें समय मिलता है वो गौ माता की सेवा करने से नहीं चूकते हैं। महेंद्र सिंह धोनी का लुक सोशल मीडिया पर वायरल। महेंद्र सिंह धोनी का लुक सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। उनके चाहने वालों की कोई कमी नहीं है। अक्सर धोनी अपने फैंस का दिल जीत लेते हैं। सीएसके फ्रेंचाइजी की ओर से शेयर किए गए एक वीडियो में धोनी की झलक देखकर सभी उनकी खूब प्रशंसा कर रहे हैं। सीएसके ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया। इसमें आईपीएल 2024 के पहले धोनी अपने पुराने अवतार में नजर आ रहे हैं। धोनी आईपीएल 2024 में अपने लंबे लंबे बालों के साथ खेलने वाले हैं। इस बार धोनी अपनी कप्तानी में सीएसके को जीत दिलाने की पूरी तैयारी करेंगे। आईपीएल 2024 का पहला मुकाबला सीएसके और आरबीसी के बीच एम चिदम्बरम स्टेडियम में होने वाला है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शिवनंदन कुमार, विनोद महात्मा, नवल किशोर झा, रंजीत मिश्रा, उमेश श्रीदेव, गुनर शर्मा, राजकिशोर महतो, वैद्यनाथ ठाकुर, वेद प्रकाश सिंह बादल, पीयूष कुमार, सादुल्ला पालवी, मोहम्मद शकीर हुसैन, अजय कुमार, नौशाद रजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार चिराग पासवान को एनडीए गठबंधन के साथ रहना चाहिए या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।